दोस्तों इंग्लेंड और न्यूसिलेंड के बीच हुआ फाइनल मुकाबला अब संकाओं के घेरे में आ गया है सोशल मेडिया पर ICC के रूल्स को लेकर तगड़ी बेस्ती की जा रही है पबलिक तो पबलिक बड़े बड़े दिगज भी ICC के इस रूल को काफी खराब बता रहे है आखिर पचास ओवर का मैच टाई होने के बाद सूपर ओवर भी टाई हो गया लेकिन जिस टीम ने ज़्यादा बाउंडरी मारी उस लिहास से इंगलेंड को चैंपियन बना दिया गया जबकि ये भी नहीं देगा कि पचास ओवर के मैच में इंगलेंड ओल आउट हो गया था जबकि न्यूजलेंड के दो विकेट शेस थे इन सभी नियमों को ध्यान में रखते हुए लगातार सोशल मीडिया पर ICC को ट्रॉल किया जा रहा है इसमें बड़े दिगजों का भी कुछ कहना है गौतम गंभीर ने लिखा कि मुझे ये फाइनल समझ में नहीं आ रहा है आप फाइनली ऐसे कैसे डिसाइड कर सकते हो कि किसने ज्यादा बाउंटरी मारी है ये बहुत ही खराब है ये मैच टाई होना चाहिए था मेरी तरफ से दौनों को कॉंग्रेचुलेशन्स न्यूजलेंड और इंगलेंड आपने काफी एच्छा फाइनल दिया और काफी मज़ा भी आया गौत्म गंभीर के बाद इस पर युवरास सिंग ने भी ट्वीट करते हुए लिखा कि मैं इस रूल के साथ एगरी नहीं करता लेकिन ये रूल से इंगलेंड जीत गई है मेरा हट कीवी के लिए काफी ज्यादा दुखी है आखिर काफी शानदार गेम खत्म हुआ बहुती शानदार ये फाइनल रहा युवरास सिंग के बाद इस पर विरंदर सहवाग ने भी अपना ट्वीट किया और निउजलेंड को संतावनाई दी सहवाग ने लिखा आपने वर्ल्ड कप जीता निउजलेंड तुम काफी शानदार रहे लेकिन ओवर्थ्रो का चौका मैच का टर्निंग पॉइंट रहा आपके लिए काफी ज़्यादा दुख है लेकिन आप पास आकर भी वर्ल्ड कप से दूर रहे गे लेकिन फिर भी आपने करोडो का दिल जीत लिया इसके बाद में मास्टर ब्लास्टर सचिन टेंडल कर ने भी ट्वेट करते हुए लिखा कि एक शानदार गेम खत्म हुआ जो पहली बॉल से 612 बॉल तक एक शानदार मैच रहा न्यूजलेंड के लिए बुरा फिल हो रहा है लेकिन इंगलेंड ने वो कर दिखाया जो उसे करना था न्यूजलेंड थोड़ा सा पीछे रहे गी कॉंग्रेशुलेशन इंगलेंड बड़े बड़े दिगज ICC के इस एवेंट के रूल को काफी बुरा बता रहे है जिया दोस्तों आपको बता ही होगा कि मार्टिन कुप्टिल ने एक थ्रो मारा था जो दो रन हो रहे थे लेकिन जहां पे स्टोक्स ने डाइव लगाई सब्सक्राइब करें खेलो खेलो ताकि और भी खबरें आप तो पहुँचे सबसे पहले